आज हम बच्चों कच्छ अच्छा इतिहास पाठिक के बारे बताएंगे कैसे पता करें कब क्या हुआ था इतिहास जानने के सुरूत अब देखिए कैसे पता लगाता है कि अतीत में एक ऐसा भ्यूद था जब लोग लिखना नहीं जानते थे उन लोगों के जियोन के बिसे में उनके द्वारा छोड़ी गई बैस्तियों जैसे मिट्टी के बरतन मिट्टी के बरतन आवजार खिलाउने हतियार आदी बस्त में पुरत अत्वेत्ता जमीन के अंदर से खोद कर प्राप्त करते थे ये अतिहासिक जानकारी के लिए अत्यांत महत्पूंड तथे इतिहास कारों ने अतीत को तीन भागों में बाटा है नमबर एक है पूर्व प्राक अतिहासिक काल वहकाल जिसके बारे में कोई लिखित साच या समागरी नहीं उपलब्ध है उसे पूर्व प्राक अतिहासिक काल कहा जाता है दूसरा है आद अतिहासिक काल वहकाल जिसके बारे में लिखित साच प्राप्त है किन्त उसे पढ़ा नहीं जा सकता है उसे आद अतिहासिक काल कहा जाता है वहकाल जिसके बारे में लिखित समागरी प्राप्त है तथा उसे पढ़ा भी जा सकता है उसे अतिहासिक काल कहा जाता है अब बच्चों हम जानते हैं कि साहित्तिक स्रोत और पुरा तर्तिक स्रोत के बारे में देखिए इतियास जानेक स्रोत जैसे पुरा तर्तिक स्रोत के अंतरगत जैसे है कि पुरा तर्तिक स्रोत के अंतरगत अभिलेक, मुद्रा, सिक्के, बरतन, बस्त, राउजार, प्राचीन, भावनों मंद्रों, इमारतों, इस्तूपों के उसे इसको सम्रित के जाता इनके अध्यान से प्राचीन मानों के रहांसान के बारे में जानकारी प्राप्त होती है जैसे अभलेख सिक्के अभलेख यह जो है असुप का रोमिन देई अभलेख है इसमें उपज का आठोंब हाथ कर के रूप में लिया जाता था सिक्के इसके गुप्त सासक कुमार गुप्त प्रथम को घुर्षवारी करते हुए दिखाया गया है अब बत्ठों साहेयती फिर्षवारत के अंतरगर जैसे हम बताते हैं कुछ साहेयती ग्रंथों से हमें उन लोगों के रहांसान खान-पान के बारे में जानकारी प्रात होती है जैसे रमायर रमायर महा भारत कि इसी यात्रियों के वितांत मिदसी यात्रों से भी इतिहास कारों के बारे में जानकारी प्राप्थ होती है जैसे मेगस थने इंडीक नाव कुछ तक की रषना कि यह उनानी यी यात्री था प्युद्य का वीडियो हमारा हनु समाप्त होता है और पूरा अगली वीडियो में हम मिलते हैं तब तक के लिए धन्यवाद